दोस्कार दोस्तो एक वार फिर्शी स्वागत आप सभी का हमारी यूटूब चैनल एस्पिरियल टिप्स में दोस्तो आज किस वीडियो में हम बताएंगे कि आमेकस्पेलेर में जो हमारी गैलरी की वीडियो सो होती है उसको आप हाइड कैसे कर सकते हैं जी हाँ दोस्तो अगर आपके में में कोई भी वीडियो है अगर उसको आप हाइड करना चाहते हैं या फिर उस पूरे फॉल्डर को हाइड करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में हम यहीं बताने वाले हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपने MX Player अफ्लिकेशन को अपन कर लेना है और आप जिस फॉल्डर को आप जो यह आपको बहुत से यह पर फॉल्डर शो हो रहे हैं आप जिस फॉल्डर को अगर आप हाइड करना चाहें तो simply उसको थोड़ी देर टैप करके यहांसी आप कर लीजएगा उसके बात right corner पे 3 dot पर आपको click करना है और यहाँ पर निच्चे आपको एक option मिलता है hide का simply आप इसको hide कर दें तो जैसे ही मैंने यहाँ पर hide का option किया तो यहाँ पर हमारा वो जो यहाँ पर folder दिस हो रहा था download का वो बिल्कुल hide हो गया है अब दूसरी condition में यह बताएंगे जो folder आपने hide किया है अब उसको आप unhide कैसे कर सकते हैं यानि उसको फिर से वापस कैसे ला सकते हैं तो दोस्तों फिर से वापस लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको MX player की left side में यह 3 dot पर किलिक करना है और MX player की थोड़े निच्चे जाएंगे तो यहाँ पर इसकी MX player की setting देखने को आपको मिलेगी local player setting simply आपको इस setting तक पहुँ जाना है यहाँ पर कुछ MX player की setting खुल किया जाएगी तो आपको जो first की option है list का simply आपको इस list की option को open कर देना है तो थोड़ा से निच्चे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक scan folder का option भी देखने को मिलेगा simply आप इस scan folder पर टैप करेंगे तो यहाँ पर हमने जो folder hide किया था डाउन लोड का तो यहाँ पर वो folder के यहाँ पर भी कटा हुआ सा देखने को मिल रहा है अगर आप इसको unhide करना चाहें तो simply आपको यह जो right side में box दिख रहा है simply इस पर click कर दीजिए और निच्चे आपको एक show का button दिख रहा है simply आप इस show के button पर click कर दीए जो पहले यहाँ पर कुछ यह folder कटा हुआ दिख रहा था अब यह बिलकुल okay हो गया है यानि अब हमारा वह folder फिर से unhide हो गया है वह जैसे refresh करेंगे तो दोस्तों जो पहले हमारा folder यह पर देखने को नहीं मिल रहा था simply वह folder अब दोबारा हमाएं देखने को मिल गया तो दोस्तों एक बात बताओ अगर आपको यह पहले यह तरीका पता था या फिर नहीं पता तो यह चीज मुझे comment box में जरूर बताईएगा अगर कोई doubt लगे तो भी मुझे जरूर बताईगा वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी like जरूर करके जाईएगा तो मिलते हैं सीतरे के नहीं इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद